Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about network settings. Guys, last के वीडियो में हम लोगों ने समझने की कोशिश करी थी कि जो एक सर्च कैंपेन है उसका वॉक थ्रू किस तरीके का होता है, क्या क्या सेटिंग्स होती हैं, क्या क्या लेवल्स होते हैं, एक जनरल ओवरव्यू हम लोगों ने लिया था। और जब हम लोग उस कैंपेन को सेटअप कर रहे थे तो हम लोगों ने देखा था कि सबसे पहले जो हमें सेटिंग दिखाई देती है वो नेटवर्क सेटिंग्स ही दिखाई देती हैं और हमें सर्च नेटवर्क और डिस्प्ले नेटवर्क और इन सब के ऑप्शन हमें वहां पर दिखाई देते हैं, हमें सेलेक्ट करना होता है, राइट। तो वहीं से हम लोग शुरुआत करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से हमें सेलेक्ट करना चाहिए वहां पर जो नेटवर्क सेटिंग्स है उनको, अगर हम सर्च कैंपेन्स बनाने जा रहे हैं तो। गाइस मैं यहाँ पर आ जाता हूँ नए कैंपेन के ऊपर, एक बार जल्दी से फिर से आपको दिखा देता हूँ। और यहाँ पर हम लोग को जाना है simply create a campaign without a goal guidance के ऊपर, और इसके बाद हम सर्च के ऊपर जाएंगे, then we will click on continue. पिछले जो ऑप्शन था जहां पर वेबसाइट फिल करने का हमें ऑप्शन मिलता है वहां पर ये हमारी मर्जी है, हम रखना चाहें वेबसाइट तो रख सकते हैं, ऐसा नहीं कि अगर हम वेबसाइट वहां नहीं मेंशन करेंगे तो हमें कैंपेन में आगे नहीं बढ़ने देगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। फाइन, कैंपेन नेम के बारे में इस पर्टिकुलर टाइम पे डिस्कस नहीं कर रहा हूं क्योंकि ये आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है कि आप इसका नाम किस तरीके से रखते हैं। मैं यहां पर एक बार के लिए रख देता हूं सर्च, ठीक है। Let's say कि इसको मैं ऑल इंडिया चला रहा हूं इस कैंपेन को, तो सर ऑल इंडिया हो गया, ठीक है। जनरल कीवर्ड्स मैं यहां पर टारगेट कर रहा हूं तो मैं जनरल कीवर्ड्स लिख देता हूं यहां पर, and it is created by me, तो मैं यहां पर लिख देता हूं उमर, और कुछ डेट वगैरह अगर आप लिखना चाहें तो वो भी आप यहां पर लिख सकते हैं। तो ये टोटली अप टू you है कि आप यहां पर चीजें कैसे मेंशन करते हैं। Coming to the main point, जैसे ही आप नेटवर्क सेटिंग्स के ऊपर आएंगे, बाय डिफॉल्ट वो आपको क्या देगा गूगल कि आपसे बोलेगा कि सर्च नेटवर्क के ऊपर भी आप दिखाओ, साथ ही साथ जो गूगल के सर्च पार्टनर्स हैं उनके ऊपर भी दिखाओ, और साथ ही साथ आप डिस्प्ले नेटवर्क के ऊपर दिखाओ। तो जितना भी स्कोप होता है ना, जहां जहां भी आपके सर्च एड्स दिख सकते हैं, बाय डिफॉल्ट गूगल क्या करता है सभी को चेक करके दे देता है। तो मैंने देखा है गाइस बहुत सारे लोग क्या करते हैं, यहां पर कोई चेंजेस ही नहीं करते हैं और जो बाय डिफॉल्ट उन्हें ऑप्शन दिखता है उसी के साथ वो फर्दर आगे मूव कर जाते हैं। बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा बहुत ध्यान से यहां पर चेंज करने की जरूरत है। सबसे पहली चीज जो मैं रिकमेंड करता हूं ये है कि अगर आप सर्च कैंपेन रन कर रहे हो तो डिस्प्ले नेटवर्क को तो सीधे सीधे आप जो है अनचेक कर दो। देखो रीजन क्या है, जब हम सर्च एड्स की बात करते हैं तो बेसिकली हम लोग हाई इंटेंट के जो ऑडियंस है उसको पिक करना चाहते हैं। मतलब अगर हम लोग सर्च कैंपेन रन कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि हमने कुछ कीवर्ड्स जो है उनको शॉर्टलिस्ट किया हुआ है और हम चाहते हैं कि उन कीवर्ड्स को जब कोई यूजर गूगल पे जाके सर्च करे तो हमारा ऐड दिखे। This is what we want, right. But यहां पर जब हम डिस्प्ले नेटवर्क को चेक करते हैं तो क्या होता है कि उस टाइप के कीवर्ड्स में जो इंटरेस्ट रखता है या उस टाइप की जो ऑडियंस होती है वो जब किसी दूसरी वेबसाइट के ऊपर जाती है जो कि बेसिकली डिस्प्ले नेटवर्क में है या गूगल के डिस्प्ले नेटवर्क में वो वेबसाइट है, तो वहां पर भी हमारा जो सर्च एड है वो दिखाई देता है। तो एक्चुअली पहली प्रॉब्लम तो ये है कि जो हम बहुत ही हाई इंटेंट की ऑडियंस को टारगेट करना चाहते हैं, जो बहुत ही हाई इंटेंट के हमारे जो कीवर्ड जो हमने सेलेक्ट किए हैं उनको जो लोग सर्च कर रहे हैं उनको हम टारगेट करना चाहते हैं, पहली बात तो वो चीज गायब हो जाती है क्योंकि डिस्प्ले नेटवर्क सेलेक्ट करते ही आपका जो एड है वो दूसरी अलग अलग वेबसाइट्स के ऊपर भी दिखना शुरू हो जाता है। फाइन, जो कि बेसिकली आपके CTR को भी कम करता है, क्योंकि जब कोई यूजर किसी वेबसाइट के ऊपर जाता है तो वहां पर उसका इंटेंशन इस तरीके से नहीं होता है कि वो हर एड के ऊपर क्लिक करेगा। फाइन, तो यहां पर आपने क्या किया, यहां पर चला तो आप सर्च ऐड रहे हैं, लेकिन सेलेक्ट आपने डिस्प्ले नेटवर्क भी कर दिया, तो आपका ऐड वहां पर भी दिखेगा और वहां पर आपको इंप्रेशन ज्यादा मिल जाएंगे बट क्लिक्स कम मिलेंगे। अब इंप्रेशन ज्यादा मिल गए, क्लिक्स कम मिली तो क्या होगा, वहां पर आपका CTR down होगा और आपको पता है CTR एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है with regards to quality score, तो आपका क्वालिटी स्कोर भी डाउन होगा। और अगर जनरली देखा भी जाए और आम बातचीत की भाषा में भी समझने की कोशिश करो अगर आप, तो अगर हम लोग सर्च ऐड चला रहे हैं तो फिर हम डिस्प्ले नेटवर्क के ऊपर अपना ऐड क्यों दिखाएं? फिर सवाल करो कि आप कि सर फिर तो गूगल ने ऑप्शन ही क्यों दिया और बाय डिफॉल्ट वो क्यों रिकमेंड कर रहा है कि डिस्प्ले नेटवर्क के ऊपर भी जो है आप साथ ही साथ ऐड दिखाओगे। इस बाय डिफॉल्ट वो इसलिए रिकमेंड कर रहा है कि गूगल चाहता है कि उसकी जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं, जहां जहां वो आपका ऐड दिखा सकता है वहां वहां वो आपका ऐड दिखाए। क्यों? क्योंकि जितना ज्यादा ऐड दिखेगा उतना ज्यादा आप बजट लगाओगे, उतना ज्यादा CPC के हिसाब से पैसा मिलेगा, तो गूगल को भी तो अपना बिजनेस चलाना है ना, तो वो बाय डिफॉल्ट आपको ऑन करके दे देता है। ठीक है, हो सकता है कि अगर आप इसको सेलेक्ट कर लो तो आपको बेनिफिट मिल जाए, आपको ज्यादा क्लिक्स जो है मिल जाए, बट लॉजिकली अगर देखा जाए और आपने डिसाइड ये किया है कि मुझे सर्च कैंपेन ही चलाना है, फिर डिस्प्ले नेटवर्क को चेक करने की कोई जरूरत नहीं है। फाइन, यहां पर अगर आप देखो तो ये आपको रिकमेंड यही करते हैं, easy way to get additional conversions at similar lower cost than search with unused search budget. ठीक है, एंड यहां पर इन्होंने लास्ट में लिखा हुआ है don't miss the opportunity to get additional conversion at similar और lower cost with just one click. One click means ये आपको रिकमेंड करें कि यहां पर आप इसको सेलेक्ट कर लो, बट ठीक है, मैं जैसा आपको बता रहा हूं कि अगर आप डेडिकेटेड सर्च कैंपेन्स रन करने जा रहे हैं, आपके कीवर्ड्स बिल्कुल डिफाइन है, आपको पता है कि ये मेरे कीवर्ड्स हैं, इनके ऊपर अच्छा खासा ट्रैफिक भी है, इनका सर्च वॉल्यूम भी है, लोग इन कीवर्ड्स को सर्च कर रहे हैं, फिर क्या जरूरत है आपको डिस्प्ले नेटवर्क की तरफ जाने की। ठीक है, तो ज्यादातर केसेस में, I mean 99% of the cases में मेरे साथ ही होता है कि मैं डिस्प्ले नेटवर्क को कभी भी चेक नहीं करता हूं। अब आ जाते हैं सर्च नेटवर्क पे। तो सर्च नेटवर्क में अगर हम मेन चीज की बात करें जो Google search engine result page है, अगर आप ये चाहते हो कि कोई गूगल पे आए, ठीक है, और यहां पर वो टाइप करे Digital Marketing कोर्सेज और आपके ऐड दिखें, तो ये तो ठीक है, बट अगर आप ये भी चाह रहे हो कि जो दूसरे जो गूगल के सर्च पार्टनर्स है वहां पर भी आपका ऐड दिखे, तो ये भी मैं रिकमेंड नहीं करता हूं, क्योंकि अगर आपका बजट लिमिटेड है, अगर आपके कीवर्ड्स पहले से ही डिफाइंड है और आपके कीवर्ड्स का सर्च वॉल्यूम अच्छा खासा है, ठीक है, कि आपको ऑलरेडी अगर आपने अच्छी तरीके से जो है अपने कैंपेन्स को ऑप्टिमाइज किया है, सर्च कैंपेन्स को ऑप्टिमाइज किया है, तो यहीं से आपको अच्छा खासा ट्रैफिक मिल जाएगा। और ये जो पर्टिकुलर ट्रैफिक होगा ये हाई इंटेंट का ट्रैफिक होगा, क्वालिटी ट्रैफिक होगा कि लोग इसको सर्च कर रहे हैं। वहीं पर ये जो गूगल सर्च पार्टनर्स के ऊपर आपके ऐड दिखते हैं, वहां पर जो सर्चर होता है या जो यूजर होता है उसकी इंटेंट उतनी ज्यादा नहीं होती, तो हम ये नहीं कह सकते कि बहुत ही अच्छा क्वालिटी ट्रैफिक आपको मिलेगा। फाइन, एक और चीज समझने की कोशिश करते हैं, अगर आपका बजट बहुत ज्यादा और आप एक्सपेरिमेंट करना चाहते हो सर्च पार्टनर्स के ऊपर भी, डिस्प्ले पार्टनर्स के ऊपर भी, क्योंकि आपका बजट ज्यादा है तो आप जा सकते हो, ठीक है। अगर आपको ये लगता है कि मेरे जो कीवर्ड्स हैं इनका सर्च वॉल्यूम बहुत कम है, ठीक है, इनका सर्च वॉल्यूम बहुत कम है, तो मैं बिना डिस्प्ले नेटवर्क पे जाए, बिना जो गूगल के सर्च पार्टनर्स हैं इनके ऊपर जाए, मैं बहुत ज्यादा ट्रैफिक नहीं अट्रैक्ट कर पाऊंगा, तो फिर आप जा सकते हो। बट इनके साथ साइड इफेक्ट भी है। साइड इफेक्ट क्या है, आपके सीटीआर डाउन होने के पूरे के पूरे चांसेस हैं। तो कमिंग टू the point, अगर आपने अच्छे तरीके से कीवर्ड रिसर्च वगैरह करी है तो नेटवर्क वाले ऑप्शन में अगर आप मुझसे पूछेंगे मैं क्या करता हूं, तो मैं बेसिकली सर्च नेटवर्क को भी ऑफ कर देता हूं और मैं डिस्प्ले नेटवर्क को भी ऑफ कर देता हूं। मतलब सर्च नेटवर्क में ये इंक्लूड गूगल सर्च पार्टनर्स जो है इनको भी मैं ऑफ कर देता हूं और यहां पर डिस्प्ले नेटवर्क वाले को भी मैं इंक्लूड नहीं करता हूं, इसको भी मैं ऑफ कर देता हूं। सिंपली मैं जो गूगल के ऊपर सर्चेस हो रही होती हैं, ठीक है, यहां गूगल के ऊपर बस मैं इन्हीं को टारगेट करता हूं। मैं रिकमेंड करूंगा अगर आपने रिसर्च अच्छी करी तो भी आप इसी तरीके से फर्दर मूव कर सकते हैं। मैंने प्रोस कॉन्स दोनों बता दिया आपको। आप टेस्ट करना चाहो तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आपका कैंपेन गड़बड़ हो जाएगा, मैंने प्रो कॉन्स दोनों बता दिए आपको। अगर आप टेस्ट करना चाहो तो इनके साथ भी आप टेस्ट कर सकते हो, बट मैं नहीं करता हूं, राइट। तो गाइज I believe अभी आपको ये जो सर्च नेटवर्क की सेटिंग्स हैं इनके बारे में क्लैरिटी हो गई होगी। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.